कुंभ राशिफल, गम के बादल बरसने वाले हैं, दिल रोने लगेगा, संभल लेना खुद को। आपका स्पष्ट और निडर नजरिया आपके दोस्त के अहम को ठेस पहुंचा सकता है। आज आपके माता पिता में से कोई आपको धन की बचत करने को लेकर लेक्चर दे सकता है। आपको उनकी बातों को बहुत गौर से सुनने की जरूरत है, नहीं तो आने वाले समय में परेशानी आपको ही उठानी पड़ेगी। आपको अपने घर के माहौल में कुछ सकारात्मक बदलाव करने पड़ेंगे। अचानक मिला कोई सुखद संदेश नींद में आपको मीठे सपने देगा। किसी भी तरह की साझेदारी करने से पहले उसके बारे में अपनी अंदरूनी भावना की बात जरूर सुने। आज किसी सहकर्मी के साथ आप शाम का वक्त बिता सकते हैं, हालांकि अंत में आपको महसूस होगा कि आपने उनके साथ समय बर्बाद किया है और कुछ नहीं। आप और आपका जीवनसाथी मिलकर वैवाहिक जीवन की बेहतरीन यादें रचेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं धन राशिफल के बारे में। लोगों की नकारात्मक प्रतिक्रिया, आयोजित भुगतान या धन का घाटा आपको परेशान कर सकते हैं, लेकिन जीवन साथी के सहयोग से आप इस चरण में सफलता पाएंगे। कोई छोटी यात्रा आपको नई सीख देगी। भावनाएं और संबंध इस समय आपके लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। आपको अपने धन से जुड़े मामलों पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। परेशानियों को दूर करने में आपके दोस्त मदद कर सकते हैं। आज धन और प्यार दोनों आपके पक्ष में हैं। जीवन के इस चरण को स्वीकार करके इसका पूरा आनंद लें। तो अब बात करते हैं लव राशिफल के बारे में। दोनों की समझदारी और सूझबूझ से आपके प्यार की गाड़ी बिना ब्रेक के दौड़ रही है। इसे ऐसे ही बनाए रखने के लिए कोई भी अवसर गंवाए बिना अपने जीवन साथी को पैम्पर करते रहें। अभी छोटे भाई बहनों और चचेरे भाई से मिलकर आप आनंदित महसूस करेंगे। आज आपको अपने जीवन के महत्वपूर्ण कार्य में किसी सहायक की तलाश है और आपका लवर जीवन साथी इसमें आपका पूरी तरह से सहयोग करेगा। आज आपका मूड भी सुखद और रोमांटिक है, इसलिए यह खुशनुमा क्षण आपके प्यार के बंधन को और भी मजबूत कर देंगे। प्यार के इन मोमेंट्स को हमेशा संजो का रखें। किसी खास की जुदाई के भय के कारण आप अभी तन्हा महसूस कर रहे हैं, जिससे आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है। अगर लव लाइफ में समस्याएं आ रही हैं तो अपने सोचने व व्यवहार के तरीके को बदलें। अपने पार्टनर को वो सम्मान दें जिसका वो हकदार है। मौज मस्ती आज आपकी प्राथमिकता है। किसी फिल्म, घूमने फिरने या खेल का आमंत्रण मिल सकता है, जिससे आप अपनी चाहत के साथ कुछ खास समय बिता सकते हैं। आज जाने कि आपको क्या पसंद है और साथी को समझाएं कि आप कैसे खुश हो सकते हैं। सेक्स प्यार जताने का एक तरीका है, किंतु प्रेम क्रीड़ा भी जरूरी है। अब बात करते हैं सामान्य राशिफल के बारे में। आप अभी धन की प्रतीक्षा कर रहे हैं। नई शुरुआत और अवसर आपके सामने हैं। हालांकि उनको खोजने के लिए आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। अपने परिवार के प्रति सावधान रहें, क्योंकि किसी प्रियजन को नुकसान या हानि से गुजरना पड़ सकता है। अस्तित्व के नए प्रयोजन और आयाम आपकी कल्पना शक्ति को बढ़ाते हैं। आप में से कुछ के लिए धन की जरूरत उनका समय और ऊर्जा का बड़ा हिस्सा ले रही है। किसी की मदद लेते हुए सावधानी बरते। दुख की बात यह है कि वक्त गुजरता जा रहा है, खुशी की बात यह है कि अभी भी वक्त है।
अब बात करते हैं ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आप किसी बड़ी खरीद पर विचार कर सकते हैं, जैसे कोई गहना या कोई अन्य कीमती सामान। निर्णय लेते समय सावधानी बरतें। अपने निजी वित्त को संतुलित करने की कोशिश करें। एक रिश्ता अब किसी दूसरे लेवल पर जा सकता है, प्रयास करेंगे तो सफलता मिलेगी। आज नए संबंध बनाने और व्यस्त रहने का योग है। आपके प्रियजन आपके रचनात्मक पहलू के बारे में जानेंगे और तारीफ करेंगे। ध्यान रखें कि आपकी बातों से किसी को ठेस न लगे, क्योंकि अच्छी बातें अधिक कीमत और कम लागत की होती है, जबकि बुरी बातों की कीमत एक पैसा होती है और इनका मोल बहुत अधिक होता है। आपके पास पिछले कामों की भरमार रहेगी। आप पिछले कुछ समय से अपनी जिम्मेदारियों से बचना चाह रहे हैं। आज का दिन आपके उन सब कामों के लिए बहुत अच्छा है। आपको अपने कामों को पूरा करने के लिए इच्छाशक्ति, अनुशासन और एकाग्रता से काम लेना होगा। जिस काम की आप अच्छी खासी योजना बनाए हुए हैं, उसे सफलता में बदलने के लिए अपनी पूरी ऊर्जा को उसमें लगा दें। तो चलिए करियर राशिफल के बारे में भी जानते हैं। आज धन और खुशी दोनों आपके कार्ड में हैं। आप अपनी शक्ति और कमजोरी के बारे में जानते हैं व अपने लक्ष्य की तरफ अडिग हैं। अपने कर्मों को देखें, क्योंकि वही आपकी नीति है। आप अहंकार छोड़ दीजिए, सुखों की अनुभूति होना प्रारंभ हो जाएगी। आज व्यस्त जीवन से समय निकालकर अपना ध्यान अपने मित्रों के साथ घूमने और अपने शौक पूरा करने में केंद्रित करें। कार्य में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचें। नए दोस्त या दुश्मन आज आपकी आसपास हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं या आपको हानि पहुंचा सकते हैं। आपके नम्र और कुशल व्यवहार से आपको लाभ होगा। अब बात करते हैं स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। आज अपने भीतर अचानक काफी ऊर्जा अनुभव करेंगे और कोई ऐसा काम हाथ में लेंगे जिसे आप काफी समय से टालते आ रहे थे। कोई नया खेल खेलने या शारीरिक व्यायाम का कोई नया तरीका अपनाएंगे। स्वास्थ्य संबंधी आज आपकी सभी अच्छी इच्छाएं पूरी होंगी, इसीलिए आज अपना ध्यान रखने के लिए बहुत अच्छा दिन है और इसका प्रयोग अपने फिटनेस संबंधी लक्ष्य को प्राप्त करने में करें। तो चलिए अब बात करते हैं हनुमान भक्त मंगलवार के दिन इन बातों का रखें विशेष ध्यान। मंगलवार का दिन महाबली हनुमान जी का दिन माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में भी सप्ताह के सभी वार में मंगलवार को विशेष महत्व दिया गया है। मंगलवार का दिन मंगल ग्रह का कारक होता है और इस दिन कुछ कार्य ऐसे हैं जिनको करना ठीक नहीं माना जाता है। सभी लोग जानते हैं कि मंगलवार के दिन महाबली हनुमान जी की पूजा अर्चना की जाती है। हनुमान जी के भक्त मंगलवार के दिन इनकी उपासना करते हैं और जीवन के सभी कष्टों से छुटकारा पाने की प्रार्थना करते हैं। अगर आप भी महाबली हनुमान जी की भक्ति करते हैं तो ऐसे में मंगलवार के दिन कुछ कार्य करने से आपको बचना होगा, अन्यथा इन कार्यों को करने से आपको कई प्रकार से हानि हो सकती है और आपसे हनुमान जी नाराज हो सकते हैं।
आज हम आपको इस पोस्ट के माध्यम से मंगलवार के दिन कौन कौन से कार्य व्यक्ति को नहीं करने चाहिए, इसके बारे में जानकारी देने वाले हैं। अगर आप इन कामों को करने से बचते हैं तो इससे वीर बजरंगबली की कृपा दृष्टि आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी और आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे। आइए जानते हैं मंगलवार के दिन कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। मंगलवार के दिन बजरंगबली की विशेष पूजा अर्चना की जाती है, इसलिए आप मंगलवार के दिन बाल और दाढ़ी न बनवाए, क्योंकि यह शास्त्रों में अशुभ बताया गया है। जो व्यक्ति मंगलवार के दिन बाल और दाढ़ी बनाता है उसको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगल दोष लग सकता है, जिसकी वजह से आपको शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा रक्त से संबंधित परेशानियां भी उत्पन्न हो सकती है। आप मंगलवार के दिन नाखून ना काटे, क्योंकि यह अपशकुन बताया गया है। अगर आप मंगलवार के दिन नाखून काटते हैं तो इसकी वजह से मंगल दोष का प्रभाव बढ़ने लगता है, जिससे आपके जीवन में कष्ट उत्पन्न होते हैं। मंगलवार के दिन आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि आप इस दिन किसी से भी पैसा उधार मत लीजिए और ना ही किसी को पैसा उधार दीजिए, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र में ऐसा उल्लेख किया गया है कि जो व्यक्ति मंगलवार के दिन पैसों का लेन देन करता है उसके जीवन में हमेशा धन का अभाव बना रहता है और उसको धन हानि का भी सामना करना पड़ता है। जो व्यक्ति महाबली हनुमान जी की भक्ति करते हैं उनको इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि आप लोग मंगलवार के दिन मांस और मदिरा का सेवन मत कीजिए। मंगलवार का दिन महाबली हनुमान जी की पूजा अर्चना का विशेष दिन माना गया है। ऐसा बताया जाता है कि जो भक्त मंगलवार के दिन महाबली हनुमान जी के दर्शन करता है उसके जीवन की सभी बाधाएं बजरंगबली दूर करते हैं। वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्मग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लें। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नजदीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करें। आप चाहे तो ट्रेंडिंग से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए।